देखिए इसमें क्या है था कि लुई मैथेड में क्या करते हैं कि इसमें क्रिश्टर की इंटर्प्लेनर स्पेसिंग निकालते हैं इंटर्प्लेनर स्पेसिंग किसे निकालते हैं ब्रेक्सला से निकालते हैं ब्रेक्सला क्या कहता है 2D sin theta is equal to n lambda ठीक है तो उपकर बता है कि आसे structure crystal structure determined करने के बहुत में थड़ा है एक लुई method होता है rotating crystal method होता है और एक powder method होता है ब्रेक्रा में लुई पूच्छा तो में लुई बताएंगे क्या है लुई method काते है यहां से क्या आते एक पीन होल होता है यह फिल्म फोर मलब यह यहां पे आपके जो सेंपल की यह दू फिल्म लगी हुए है यहां पे आपको पैटर्न उब्स आपका यह stand है यह क्या सेंपल है इस method में हम क्या कहते है single crystal health stationary मलब इस crystal को कहा रखते है एक जगा स्थिर रखते है इसके उपर हम x-ray beam fold करते है इसके उपर और इसकी x-ray beam होती है उसकी लग-लग value lambda होती है discrete values होती है ठीक है और इसको अलग-लग angle भी incident करते है इसके उपर ठीक है तो फिर उसका bright glass है हम इसको निकाल रहते है in this arrangement in this arrangement x-ray source spreading x-ray continuous wavelength over the range 0 to 2 to 2 m strong 0.2 से लेके 2 m strong तक इसमें यह सारी wavelength हमया से इसके बेजते है ठीक है और size of sample कितना होता आपका 1 mm के ठीक है यह फिल्म A और B है यह आपका गया है कि reflection और reflection यह क्या करती है यह वापस आकर जो इसपर कराएगा उसका pattern note करेगी और यह reflection का pattern note करती है और transmission का pattern note करती है ठीक है only हम कौन सी values lambda की select करेंगे जो करते हैं discrete होते continuous value का भी select करेंगे and reflected by the crystal आप देखो सारी की सारी values transmit नहीं होंगे सारी की सारी values reflect नहीं होंगे कुछ transmit होंगी कुछ reflect होंगी सिरफ वह selected values आपकी pattern देंगी जो आपके black law को satisfy करती है तो यह आपका क्या था simple question आपका यह भी 4 number में आपका question है इसको करेंगे आपके के धने करता